हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश, ठीक है, इंग्लिश पढ़ेंगे। और आज हम पढ़ेंगे कि कैसे वर्ब से हम नाउन बनाते हैं, making nouns from verb, यानी कि वर्ब से हम नाउन कैसे बनाते हैं, इसके बारे में हम पढ़ेंगे और जानेंगे, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। अब कैसे इन सभी चीज़ों को हम पढ़ते हैं, देखिए क्वेश्चन लिखा है we can form noun from verbs by adding I O N add करके बनाएंगे, एम ई एन टी करके बनाएंगे और साथ ही ए टी ion हम क्या करेंगे, वर्ब के लास्ट में लगाएंगे और वर्ब से हम बनाएंगे नाउन, ठीक है। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल के साथ ही हम समझते हैं इसको। देखिए पहला है आपके सामने, a list of few nouns are made from verbs, ठीक है। तो हम कुछ ऐसे नाउन पढ़ेंगे जो वर्ब से बनाए जाते हैं, कैसे, जिसके लास्ट में हम क्या ऐड करते हैं, ion. तो चलिए देखते हैं क्या है, ठीक है। देखिए पहला वर्ब है, इधर आपका वर्ब लिखा, इधर नाउन लिखा, तो प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट का नाउन क्या होगा आपका, ये होगा प्रोटेक्शन। तो देखिए यहाँ के लास्ट में क्या ऐड हुआ, ion. फिर आपका आता है रिजेक्ट, तो रिजेक्ट आपका वर्ब है और वर्ब से जब हम नाउन बनाते हैं तो ये क्या बनेगा, रिजेक्शन। क्या बनेगा, रिजेक्शन। फिर आपका आता है अगला वर्ब करेक्ट, तो करेक्ट से जब हम नाउन बनाएंगे तो इसका क्या होगा आपका नाउन, करेक्शन। तो इसके लास्ट में क्या ऐड होगा, ion. यानी कि इसका मतलब ये है कि अगर किसी भी वर्ब के लास्ट में टी आता है तो उसके हम आगे हम ion ऐड कर देंगे तो वो किस में चेंज हो जाएगा, आपका नाउन में चेंज हो जाएगा। देखिए जितने भी आपके ये वर्ब लिखे हुए हैं सबके लास्ट में टी है, तो ये वर्ब जिसके लास्ट में टी है उसको नाउन बनाने के लिए हम क्या करते हैं, ion हम ऐड कर देते हैं लास्ट में, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए समझते हैं और भी चीज़ों को। तो करेक्ट का क्या हो जाएगा, करेक्शन। इन्वेंट का क्या हो जाएगा, इन्वेंशन। इलेक्ट का मतलब, इलेक्ट का, इलेक्ट वर्ब है, इसका नाउन होगा आपका इलेक्शन। सेलेक्ट वर्ब का नाउन होगा सिलेक्शन। डायरेक्ट वर्ब का नाउन होगा डायरेक्शन। और अट्रैक्ट जो वर्ब है इसका नाउन आपका क्या होगा, अट्रैक्शन, ठीक है। तो ये आपने समझ लिया ion कैसे हम ऐड करते हैं और समझते हैं आगे। दूसरा रूल है आपका By Adding ment, M E N T। तो कैसे हम इसे ऐड करते हैं। अब देखिए यहाँ पे तो एच है, ई है, वाई है, लास्ट में ई है, तो इसको हम कर नहीं पाएंगे, तो इसमें हम थोड़ा सा हमें समझना पड़ेगा। तो जैसे लिखा है आपका पनिश, पनिश, तो पनिश आपका वर्ब है, इसका नाउन अगर हम बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये पनिशमेंट। फिर आपका आता है मूव, तो मूव एक वर्ब है, ठीक है, इसका नाउन आपका क्या होगा, मूवमेंट। इंजॉय का नाउन क्या होगा, ये आपका होगा इंजॉयमेंट। आर्ग्यू का एक वर्ब है, इसका नाउन आपका क्या होगा, आर्गूमेंट। फिर आते हैं वर्ब और नाउन में, यहाँ पे आपका लिखा है इम्प्रूव, तो इम्प्रूव एक वर्ब है और इसका नाउन आपका क्या होगा, इम्प्रूवमेंट। फिर आपके सामने आता है फुलफिल, ठीक है दोस्तों, क्या आता है, फुलफिल। तो फुलफिल आपका वर्ब है और उसका नाउन क्या होगा, फुलफिलमेंट। क्या होगा, फुलफिलमेंट। फिर आपके सामने आता है गवर्न, जो आपका वर्ब है और इसका नाउन आपका क्या होता है, गवर्नमेंट। फिर आपका है इन्वेस्ट, इन्वेस्ट एक वर्ब है, इसका नाउन आपका क्या होगा, इन्वेस्टमेंट। क्या होगा दोस्तों, इन्वेस्टमेंट। चलिए आगे आते हैं, By Adding एक्शन, तो एक्शन में लास्ट में हम क्या ऐड करते हैं, ए सी, ठीक है, A C T I O N. तो यहाँ पे आते हैं आगे, देखिए यहाँ पे सी नहीं है, A T I O N ही हम ऐड करते हैं। अब जैसे आगे क्रिएट, तो क्रिएट आपका वर्ड है, ठीक है, वर्ब है, तो इसका नाउन आपका क्या होगा, क्रिएशन। क्या होगा दोस्तों, क्रिएशन। फिर आपका होता है इनवाइट, जो वर्ब है, तो इसका नाउन क्या होता है, इनविटेशन। फिर आपके सामने आता है इन्फॉर्म, इन्फॉर्म एक वर्ब है और इसका नाउन क्या होता है आपका, इंफॉर्मेशन। फिर आपके सामने आता है डिक्लेयर, तो डिक्लेयर का नाउन, डिक्लेयर एक वर्ब है, इसका नाउन क्या होता है, डिक्लेरेशन। क्या होता है दोस्तों, डिक्लेरेशन। फिर आगे आता है रिफॉर्म, तो रिफॉर्म का नाउन क्या होगा, ये होगा आपका रिफॉर्मेशन। और इमिटेट जो वर्ब है, इसका नाउन क्या होगा आपका, इमिटेशन। क्या होगा दोस्तों, इमिटेशन। फिर आपके सामने आता है ऑपरेट, जो कि एक वर्ब है, तो इसका नाउन आपका क्या होगा, ऑपरेशन। तो इसके लास्ट में क्या ऐड हो रहा है, A T I O N. फिर आपका आता है इमेजिन, इमेजिन एक आपका वर्ब है और उसका नाउन आपका क्या होता है, इमेजिनेशन। क्या होता है दोस्तों, इमेजिनेशन। चलिए अब एक और बचा हुआ उसे भी पढ़ लेते हैं। देखिए इन डिफरेंट वे, अलग तरीके से हम कैसे करते हैं, जैसे फीड क्या है, ये आपका वर्ब है, तो फीड का नाउन आपका क्या होता है, फूड। डू, तो डू आपका वर्ब है, इसका नाउन आपका क्या होता है, deed, D double E D. Go का नाउन क्या होगा, gate, G A I T, gate. और ग्रो जो एक ही वर्ब है, इसका नाउन क्या होगा आपका, ग्रोथ। गिव जो आपका वर्ब है, इसका नाउन क्या होगा, गिफ्ट। और सिट, सिट का आपका सिट वर्ब है, तो इसका नाउन क्या होगा, seat, S E A T, seat. आगे आते हैं और आगे आपका है वर्ब में लाफ, लाफ का नाउन आपका होता है लाफ्टर। ओबे का आपका नाउन क्या होता है, ओबीडियंस। लूज का आपका नाउन क्या होता है, लॉस। और रिसीव का नाउन क्या होता है, रिसेप्शन।
स्पीक का नाउन क्या होता है? स्पीच। और डिग का फुल, डिग का नाउन क्या होता है आपका? डिच। ठीक है, तो देखिए मैं, मेरे कहने का मतलब ये है, क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है, उल्टा भी क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि नाउन है तो इसका वर्ब क्या होगा, और आपको वर्ब दे देगा, चार ऑप्शन दे देगा, इसमें से पूछेगा इस वर्ब का नाउन क्या होगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके पेपर में आते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड फाइनली वीडियो देखने thanks for watching Sudhir tutorial.